कोई गाली सुनने के लिए यहाँ बैठेगा क्या? कोई गाली सुनने के लिए यहाँ बैठेगा क्या?
किसने किसने गाली दिया? किसने?
श्याम रजक ने मुझे गाली दी, श्याम रजक ने मुझे गाली दी, श्याम रजक ने मुझे गाली दी।
नमस्कार, City Post live में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वसीर। दिल्ली में rjd के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक चल रही है। इसी बैठक में एक भारी बवाल हो गया। बता दें कि लालू यादव के बड़े लाल Tej Pratap यादव ने गुस्से से बाहर हो, पार्टी के बैठक से बाहर हो गए और बाहर आकर के पार्टी के नेता श्याम रजक पर बड़ा आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि श्याम रजक ने मेरे P A को और हमको और मेरी बहन को गाली दिया है और एक ऑडियो को भी वायरल करने की बात कही। हालांकि अभी तक ऑडियो वायरल नहीं किया है, लेकिन Tej Pratap यादव सीधा तौर पर श्याम रजक को कह रहे हैं कि वो भाजपाई हैं और भाजपा से मिले हुए हैं, ऐसे लोगों के बीच में आने का कोई फायदा नहीं है। साथ में जगदानंद सिंह पर जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर कौन आएगा, गाली सुनने कोई आएगा। तो Tej Pratap यादव जो है भारी गुस्से में है और गुस्से से बाहर चले गए हैं और कह रहे हैं कि श्याम रजक का मैंने ऑडियो रखा है और वो मेरे और मेरे बहन को और मेरे P ए को बहुत बुरा बुरा गाली दिया है। सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं Tej Pratap यादव।
के बारे में यहाँ पूछा, हम हमने टाइमिंग पूछा कि आप टाइमिंग बताइए, तो हमारे P A को साला, हमारी बहन को गाली देने का काम किया गया श्याम रजक ने। वो ऑडियो भी है जो कि हम अपने पेज से डालेंगे और पूरी bihar की जनता को सुनाएंगे। ऐसे rss को, ऐसे भाजपाइयों को संगठन से बाहर किया जाए।
श्याम रजक R S S से है, श्याम रजक R S S से है।
हमने हमने समय पूछा, हमने टाइमिंग पूछा, तो इसने हमको गाली दिया। कोई गाली सुनने के लिए यहाँ बैठेगा क्या?
किसने किसने गाली दिया? किसने?
श्याम रजक ने मुझे गाली दी।
तो सुना आपने Tej Pratap यादव को, जो साफ तौर पर यह कह रहे हैं कि श्याम रजक rss और भाजपा के आइडियोलॉजी पर चलने वाले लोग हैं, वो पार्टी में गाला गलौज करने के लिए बने हुए हैं, मुझे गाली दिया गया है, मैं सिर्फ टाइमिंग पूछा हूं कि कितने बजे से बैठक है, जिसको लेकर के श्याम रजक ने मुझे गाली दिया है। तो श्याम रजक पार्टी के पुराने नेता, हालांकि श्याम रजक इससे पहले जे डी यू में थे, वहां मंत्री थे, लेकिन दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में वो जनता दल यूनाइटेड को छोड़कर rjd का दामन थामा, लेकिन टिकट उनको फुलवारी शरीफ से नहीं दिया गया। लेकिन पार्टी में राष्ट्रीय महासचिव के पद पर वो बने हुए हैं, लेकिन अब नए मुश्किल में वो घिरते दिख रहे हैं, क्योंकि लालू यादव के बड़े बेटे हैं Tej Pratap यादव और bihar में मंत्री हैं। तो Tej Pratap यादव ने बड़ा आरोप लगाया है श्याम रजक पर। अब देखना होगा श्याम रजक की तरफ से इस आरोप पर क्या कुछ सफाई आती है। फिलहाल इस खबर में इतना ही, बन रहे हमारे साथ, धन्यवाद।